दोस्तों, आज की कहानी है प्रोटेक्टर ऑफ बंगाल की। आज की कहानी है लॉर्ड ऑफ the north की। आज की कहानी है एक ऐसे वंश के बारे में जिन्होंने बंगाल का नाम स्वर्णिम अक्षरों से लिख दिया है, गर्वित इतिहास बंगाल का। आज की कहानी है बंगाल के पाल वंश की, पाल साम्राज्य की, पाल राजाओं की, जिन्होंने बंगाल को एक पावर हाउस बना दिया। इससे पहले एपिसोड में हमने बात की थी राजा शशांक की। राजा शशांक के मृत्यु के बाद पूरा बंगाल बिखर सा गया था क्योंकि गौड़ साम्राज्य की समाप्ति हो गई थी, गौड़ साम्राज्य खत्म हो गया था। इसके बाद कोई भी बड़ा साम्राज्य बंगाल में नहीं था। बंगाल पूरा बिखर गया था, अलग अलग डायनेस्टीज में बंगाल बिखरने लगा था, टूटने लगा था। तभी बंगाल के लोगों ने एक फैसला किया। अराजकता को देखते हुए, बिल्कुल अव्यवस्था को देखते हुए बंगाल के लोगों ने फैसला किया कि हम वोट करेंगे और अपने में से ही एक राजा चुनेंगे। बंगाल के लोगों ने वोट किया। ये दोस्तों हिस्ट्री में पहली बार देखा गया पूरे वर्ल्ड में जब लोग वोट करके अपना राजा चुन रहे हैं। तो बंगाल के लोगों ने वोट करके अपने में से ही एक व्यक्ति को राजा चुना जिनका नाम था गोपाल। गोपाल ने ही पाल वंश की शुरुआत की, pala dynasty की शुरुआत की। गोपाल बने पूरे बंगाल के राजा 750 एडी में। 750 एडी से लेके 770 एडी तक गोपाल ने पूरे बंगाल पे राज किया और पूरे बंगाल को एकत्रित रखा, पूरे बंगाल को इकट्ठा रखा ताकि कोई भी अव्यवस्था ना फैले। बहुत ही अच्छी तरीके से 20 साल गुजारे। पर 770 एडी में गोपाल की मृत्यु हो गई और उसके बाद राजा बने उनके बेटे धर्मपाल। राजा गोपाल ने बहुत सारे बौद्ध मंदिर, बहुत सारे हिंदू मंदिरों की स्थापना की और पूरे राज्य को, पूरे बंगाल को काफ़ी व्यवस्थित ढंग से, काफ़ी अच्छे ढंग से रखा था। गोपाल जब राजा थे तब उनकी राजधानी थी पुंडुवर्धना, जो आजकल राजशाही के आसपास मिलता है, बांग्लादेश के राजशाही के आसपास मिलता है। तो पुंडुवर्धना को अपना राजधानी बनाया था। पर धर्मपाल जब राजा बने तब जो पूरे भारतवर्ष का जो सिचुएशन था वो बहुत सही नहीं था। जो पूरा नॉर्थ इंडिया था, नॉर्थ इंडिया में बहुत ज़्यादा कन्फ्लिक्ट हो गए थे और कोई भी एक बड़ा राजा नॉर्थ इंडिया में नहीं उभर के आ रहा था। नॉर्थ इंडिया अलग अलग राज्यों में बिखर रहा था और उस समय नॉर्थ इंडिया के सबसे बड़े राज्य कन्नौज में भी कन्फ्लिक्ट चल रहा था। चक्रयुद्ध और इंद्रयुद्ध के बीच में दो बेटे कन्नौज साम्राज्य के, इन दोनों में युद्ध चल रहा था कि कौन संभालेगा कन्नौज का राज्य। जो वेस्ट इंडिया था उस समय वेस्ट इंडिया में सबसे बड़ा साम्राज्य था गुर्जरा प्रतिहारा।
साउथ इंडिया में सबसे बड़ा राज्य था राष्ट्रकूटा और ईस्ट इंडिया में बन गया था पाल। धर्मपाल काफ़ी अच्छे से बंगाल को संभाल रहे थे। बंगाल और बिहार पे उनका कब्जा था, तो दोनों को काफ़ी अच्छी तरीके से संभाल रहे थे धर्मपाल। काफ़ी सारी उपलब्धियां की, जैसे कि नालंदा यूनिवर्सिटी को फिर से रीडेवलप किया, फिर से बनाया, विक्रमशिला यूनिवर्सिटी की स्थापना की और ऐसे कई सारे मंदिर और जो बौद्ध मोनास्ट्रीज है उनको बनाया। लोग काफ़ी खुश थे, काफ़ी प्रोग्रेस हो रहा था, काफ़ी ज़्यादा इकोनॉमिकली कल्चरली एडवांस हो रहा था बंगाल। फिर dharmapala ने फैसला किया कि क्यों ना हम नॉर्थ इंडिया में भी अपने साम्राज्य को फैलाए। कन्नौज के राजा थे उस समय इंद्रायुध, और इंद्रायुध थे गुर्जरा प्रतिहारा, जो कि राजस्थान साइड का साम्राज्य था और बहुत ही बड़ा साम्राज्य था, उनके अधीन थे, उनके वैसल थे। पर दोस्तों धर्मपाल ने इंद्रयुध, जो कन्नौज के इंद्रयुध थे, इंद्रयुध पे हमला कर दिया और इंद्रयुध को मार दिया। इसके बाद वहां पे गद्दी पे बिठा दिया अपने मित्र, अपने क्लोज चक्रयुध को, ताकि जो चक्रयुध है वो पालास के लॉयल रहे, पाल के बिल्कुल क्लोज रहे और चक्रयुध के थ्रू पूरे नॉर्थ इंडिया पे कंट्रोल कर पाए pala dynasty. पर दोस्तों गुर्जरा प्रतिहारा चुप कैसे रहेंगे, क्योंकि उनके वेसल इंद्रयुध को मार दिया था, हरा दिया था पालाज ने। उसके बाद चक्रयुध और धर्मपाल की सेना को हरा दिया गुर्जर प्रतिहारा ने। और दोस्तों इनडायरेक्टली इस हिसाब से गुर्जर प्रतिहारा का कब्जा हो जाना चाहिए था पूरे नॉर्थ इंडिया में, पर ऐसा नहीं था। गुर्जर प्रतिहारा का दुश्मन था साउथ इंडिया में बैठा राष्ट्रकूटास। ये दोस्तों बिल्कुल गेम ऑफ थ्रोन्स की तरह चल रहा है। राष्ट्रकूटा ने जैसे ही देखा कि गुर्जर प्रतिहारा ने धर्मपाल को हरा के नॉर्थ इंडिया में कब्जा करने वाला है, राष्ट्रकूटास की बड़ी फौज गई और दोस्तों गुर्जरा प्रतिहारा को उन्होंने हरा दिया। गुर्जरा प्रतिहारा वैसे ही वीक थी क्योंकि पालास से, pala dynasty से उनका युद्ध हो चुका था। pala dynasty भी एक बहुत स्ट्रॉन्ग डायनेस्टी थी और उनके साथ युद्ध करके वैसे ही गुर्जरा प्रतिहारा कमज़ोर हो गया था और राष्ट्रकूटास ने इसका फ़ायदा उठाया और गुर्जरा प्रतिहारा को हरा दिया। पर दोस्तों राष्ट्रकूटास ने भी कन्नौज और नॉर्थ इंडिया पे कब्जा नहीं किया, क्योंकि उनका जो साउथ इंडिया में जो उनका पूरा किंगडम था वो बिखरने लगा था, क्योंकि पूरी फौज, राजा सब नॉर्थ इंडिया में आ गए थे गुर्जरा प्रतिहारा से युद्ध करने के लिए। तो साउथ इंडिया में उनका अराजकता फैलने लगी थी, तो वो वापस चले गए अपने जो ओरिजिनल किंगडम है उसको संभालने के लिए। और इसका फ़ायदा उठा के एक बार फिर से धर्मपाल, जो कि pala dynasty के धर्मपाल ने फिर से कन्नौज और पूरे नॉर्थ इंडिया में कब्जा कर लिया। उस समय दोस्तों राष्ट्रकूटा के राजा हुआ करते थे राजा ध्रुवा, पर 793 एडी में राजा ध्रुवा की मृत्यु हो गई और दोस्तों पालाज और गुर्जर प्रतिहारा दोनों ही चैन की सांस लेने लगे कि अब तो राष्ट्रकूटास वीक हो जाएंगे। पर राष्ट्रकूटा के राजा बने राजा ध्रुवा के बेटे गोविंदा the third. वो दोस्तों राजा ध्रुवा से भी ज़्यादा खतरनाक और ताकतवर थे। जब दोस्तों राष्ट्रकूटा और प्रतिहारा, गुर्जरा प्रतिहारा के बीच युद्ध हो रहा था, उस समय जो उनके राजा थे, गुर्जरा प्रतिहारा के राजा थे वत्स राजा, उनकी मृत्यु हो गई थी। उसके बाद उनके बेटे नागा भट्टा the two, वो उनके राजा बने थे। नागा भट्टा ने सोचा कि अब हम धर्मपाल से बदला लेंगे, क्योंकि धर्मपाल की वजह से ही उनके पिता की मृत्यु हुई है, धर्मपाल की वजह से ही ये सारा युद्ध हुआ था। नागा भट्टा गए और फिर से उन्होंने कन्नौज पे हमला कर दिया, चक्रयुद्ध को उन्होंने फिर से हरा दिया और नॉर्थ इंडिया में फिर से कब्जा करने की कोशिश की। पालास बहुत ही शातिर थे। पालास ने ज़्यादा कुछ नहीं कहा, पालास ने वेट किया क्योंकि उनको पता था कि हिस्ट्री अपने आप को फिर से दोहराएगी, हिस्ट्री फिर से रिपीट होगी और ऐसा ही हुआ। जैसे ही गुर्जर प्रतिहारा ने चक्रयुद्ध को हरा के नॉर्थ इंडिया में कब्जा करने की कोशिश की तो राष्ट्रकूटा के गोविंदा फिर से आ गए और उन्होंने फिर से गुर्जरा प्रतिहारा के नागा भट्टा को बिल्कुल क्रश कर दिया, बिल्कुल हरा दिया। उसके बाद उन्होंने dharmapala को भी हराया, पर ज़्यादा देर तक जो गोविंदा थे वो नॉर्थ इंडिया में टिक नहीं पाए, क्योंकि वही समस्या फिर से होने लगी साउथ इंडिया में कि राजा के बिना फिर से अराजकता फैलने लगी और वो वापस चले गए अपने ओरिजिनल किंगडम में। नॉर्थ इंडिया पे उन्होंने कब्जा नहीं किया और पालाज ने इनका फ़ायदा उठा के, धर्मपाल ने इस सिचुएशन का फ़ायदा उठा के फिर से पूरे नॉर्थ इंडिया में कब्जा कर लिया और अपने आप को लॉर्ड ऑफ the north घोषित कर दिया। जी हाँ दोस्तों, लॉर्ड ऑफ the north यानी नॉर्थ के भी राजा। तो धर्मपाल उस समय पूरे इंडिया में सबसे ज़्यादा एरिया कवर कर चुके थे। नॉर्थ इंडिया, बंगाल और पूरे ईस्ट इंडिया के तो राजा थे ही, नेपाल तक उन्होंने पूरा कब्जा कर लिया था। इसी के साथ धर्मपाल ने बंगाल का स्वर्णिम युग लिख दिया था। दोस्तों इतनी बड़ी पावर बनने के बाद, नॉर्थ इंडिया और ईस्ट इंडिया में इतनी बड़ी पावर बनने के बाद, जो विदर्भा था जिसको कि भोज बोला जाता था, मत्स्य जो कि जयपुर और नॉर्थ ईस्ट राजस्थान था, मद्रा जो कि ईस्ट पंजाब था, कुरु जो हरियाणा, दिल्ली और वेस्टर्न यूपी था, यदु जो कि मथुरा द्वारका का किंगडम था, यवना, अवंती, गांधारा, किरा, इन सब ने धर्मपाल, बंगाल के राजा धर्मपाल के सामने अपना सिर झुकाया और दोस्तों अपने आप को धर्मपाल का वेसल बना लिया। यानी कि अब इन सब पे धर्मपाल का राज होगा। ये दोस्तों बंगाल का स्वर्णिम युग था, जब ऑलमोस्ट पूरा नॉर्थ इंडिया, पूरा ईस्ट इंडिया बंगाल के कब्ज़े में था, धर्मपाल के कब्ज़े में था। और सिर्फ यही नहीं, इन्होंने बहुत तरक्की भी की।
इस समय जो इकोनॉमिकल कंडीशन था वो बहुत अच्छा हो गया था, बहुत शानदार ट्रेड हो रहा था और कल्चरल भी धर्मपाल ने बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया। तो दोस्तों मैं ये आशा करता हूँ इस वीडियो से आपको बहुत कुछ जानने को मिला होगा धर्मपाल के बारे में। एपिसोड 3 में बात करेंगे धर्मपाल के बेटे देवपाल के बारे में और दोस्तों कैसा था pala dynasty में पूरा इकोनॉमिक कंडीशन और कल्चरल कंडीशन, इसको डिटेल में हम लोग जानेंगे। बंगाल की हिस्ट्री का ये सीरीज़ देखने के लिए सब्सक्राइब कर लीजिए हमारे चैनल को, क्योंकि लगातार ऐसे एपिसोड बनाते जाएंगे बंगाल की हिस्ट्री को लेके। जय हिंद।